अब हम एक एमरल्ड और दो डायमंड डालेंगे। और देखो यहाँ पे कुछ ड्रॉ होना। तो हेलो एवरीबॉडी, कैसे हो यार आप सभी लोग, स्वागत है एक और नए एपिसोड में All the Mods six के। तो कैसे हो यार आप सभी लोग, I hope कि सब बढ़िया होंगे। तो यार जैसे कि आप लोगों ने लास्ट एपिसोड में देखा कि भाई हमने आइस ड्रैगन को मारा था और वहाँ से भाई हमें अजीब से ब्लैक बैनर मिले थे और एक नेदरराइट का ब्लॉक मिला था। तो भाई ये तो मैं रखने वाला हूँ अभी इसके अंदर, क्योंकि अभी इसका चलो हम इसको यूज़ कर लेंगे। और मुझे काफ़ी सारे ड्रैगन के स्केल और हार्ट वगैरह मिला था उसका, और बोन मिला था, और इन सब का हम यूज़ बाद में करेंगे। और भाई मैं स्क्रॉल को अंदर रख लेता हूँ और इसको भी रख लेता हूँ अपने सूट को। चलो गाइस, अभी गाइस क्या है कि अभी मैं ये जो बैनर है यहाँ पे फिट करने वाला हूँ, और ये डिज़ाइन में बहुत ही सही लगते हैं यार ये बैनर, देख रहे हो एकदम बढ़िया। बाकी मेरी टॉर्च हट गई है यहाँ की, तो मैं टॉर्च को अंदर लगा देता हूँ फ़िलहाल के लिए टॉर्च को। ओके यहाँ लगा दिया मैंने टॉर्च को, अच्छी नहीं लग रही यार वैसे यहाँ पे। चलो गाइस मैंने टॉर्च को यहाँ लगा दिया है। और भाई मेरे घर में थोड़ा कंस्ट्रक्शन वर्क चल रहा है, अगर आपको पीछे से आवाज़ आए तो उसके लिए सॉरी भाई, एडजस्ट कर लेना। कल भी मैंने इसीलिए वीडियो नहीं डाला था क्योंकि भाई बहुत ज़्यादा शोर मच रहा था घर में तोड़ने फोड़ने का, तो रिकॉर्ड करने का तो यार कोई सवाल ही नहीं होता। आज थोड़ा छत पे काम हो रहा है इसलिए आवाज़ तो आएगी लेकिन ज़्यादा डिस्टर्ब नहीं हो रहा है, तो बाकी थोड़ा बहुत एडजस्ट कर लेना गाइस, ठीक है। चलो भाई, तो गाइस आज हम थोड़ा सा काम करने वाले हैं। और यार मैंने चेक किया ही नहीं कि यार ये बैग पीछे से दिखता है भाई, लेकिन बहुत अजीब सा दिख रहा है, चपटा चपटा सा। चलो कोई नहीं, फिलहाल गाइस जब तक मैंने अपना जेट पैक नहीं पहना है आ, या फिर मैं पहन ही लेता हूँ क्योंकि यार अब उसका काम आने वाला है जेट पैक का, क्योंकि मैं उसको चार्ज कर रहा था यहाँ पे। ये रहा, काफ़ी हद तक चार्ज हो गया है और माइनिंग ड्रिल तो हमारी ऑलमोस्ट कंप्लीट ही होने वाली है भाई। और अभी गाइस मुझे चाहिए होगा थोड़ा सा वूल। आ, चलो यहाँ पे है थोड़ा वूल, और मुझे चाहिए होगा थोड़ा सा, हाँ ये ले लेता हूँ मैं ओक लॉग, और थोड़े थोड़े मेरे को चाहिए होंगे स्लाइम ब्लॉक, स्लाइम बॉल। तो यार मेरे पास दो ही स्लाइम बॉल है, तो ये एक जेलीफिश ये रही भाई, इसको भी मार लेता हूँ, ठीक है ये भी गई, और इससे भी दो ही मिला है। चलो यार अपना काम तो हो गया भाई, इस तरीके से बन जाता भाई स्लाइम ब्लॉक जेली से, ठीक है भाई बन गया, नाइस। और अभी ये जो स्लाइम ब्लॉक है, स्लाइम बॉल है, ये मुझे क्यों चाहिए था? देखो गाइस वैसे तो यार रात हो गई, मुझे सो जाना चाहिए, चलो सोएंगे अभी, पहले एक छोटा सा काम निपटा लूँ। तो मैंने यहाँ पे गाइस कुछ चीज़ें बनाई हैं जो कि मैं आप लोगों को, अरे यार नीचे गिर जाता मैं अभी, जो कि मैं अभी आप लोगों को दिखाने वाला हूँ। देखो मैंने यहाँ पे कुछ चीज़ें बनाई है। ये है भाई वर्टिकल गियर बॉक्स, और इसको बनाना बहुत ही ज़्यादा ईजी होता है, कोई ज़्यादा रॉकेट साइंस नहीं है इसमें। तो भाई ये गियर बॉक्स कुछ इस तरीके से बन जाता है, आपको बस ये चाहिए होता है एंड साइट अलॉय, और ये मैंने बहुत सारे बना के रख दिए क्योंकि मैं एंड साइट लेके आ गया था और नगेट मिला करके ये एंड साइट अलॉय बनता है। अब गाइज आपने अगर एंड साइट अलॉय बना लिया ना तो इससे बहुत सारी चीज़ें बनेंगी, मतलब ऑलमोस्ट सभी चीज़ें बनेंगी इससे। और गाइज मैंने इस विंड मिल में भाई क्या क्या लगाया है, तो गाइज यहाँ पे मैंने भाई रेडियल चैसी लगाई है, उसके पीछे मैंने विंड मिल बेरिल बेरिंग लगाई है, और उसके पीछे एक शाफ्ट है, और शाफ्ट के पीछे भाई हमारा गियर बॉक्स है। अब गियर बॉक्स क्या काम आते हैं भाई, गियर बॉक्स जो होते हैं ना, ये ये शाफ्ट को जोड़ते हैं, मतलब ये जो पाइप है ना, गियर जैसा दिख रहा है लंबा लंबा सा पाइप, ये इसको चलाएंगे गियर बॉक्स, ठीक है, मतलब एक दूसरे से कनेक्ट करेंगे। जैसे मुझे इधर पाइप मोड़ना है तो मैं इधर एक गियर बॉक्स लगा दूंगा, फिर मैं यहाँ से भी पाइप को मोड़ सकता हूँ, ठीक है। और भाई अब विंड मिल बनानी है हमें, तो पहले तो भाई हमें ये चारों तरफ इसके लगाना होगा इस तरीके से स्लाइम बॉल, ताकि भाई हमारा जो ब्लॉक है वो इससे चिपक जाए। और अब गाइज हमें जो है यहाँ पे लगाने होंगे ये प्लैंक, तो मैं पाँच पाँच लगाऊंगा। चलो गाइज, तो भाई हमारा विंड मिल कुछ इस तरीके का दिख रहा है, और इसको थोड़ा और अच्छा करने के लिए मैं यहाँ पे वूल लगा देता हूँ कुछ इस तरीके से भाई, और ऊपर वाले में भी मैं कुछ इसी तरीके से करूँगा। और ये लास्ट बचा है तो इसको भी मैं कर लेता हूँ भाई। चलो गाइस, तो भाई विंड मिल मेरा बन गया है, कुछ इस तरीके का दिख रहा है wind mill. I know guys ये कुछ ज़्यादा खास नहीं है दिखने में, बट यार काम चलाओ ठीक है। तो गाइस अब आपका ये विंड मिल बनने के बाद आपने जो ये पीछे गियर बॉक्स लगाया था ना, तो ये विंड मिल बेरिंग जो हमने लगाया था ना, इस पे लिखा हुआ है राइट क्लिक टू स्टार्ट। तो ये एम्प्टी हैंड के साथ हमें शिफ्ट राइट क्लिक करना है, नहीं सिंपल राइट क्लिक करना है, तो ये हमारा घूमना शुरू हो जाएगा। और इसकी वजह से देख रहे हो ये जो शाफ्ट है हमारा ये भी घूम रहा है, और ये जो गियर बॉक्स है ये भाई नीचे से घुमा रहा है, इसको देख रहे हो आप। और ये पूरा ही सर्कल जाएगा हमारा एकदम यहाँ नीचे तक, देख रहे हो यहाँ नीचे। अब आप बोलोगे यार विंड मिल क्यों बनाई, विंड मिल बनाने का काम क्या था, अभी जरूरत ही नहीं थी विंड मिल की। तो तो गाइस मैं आप लोगों को बताऊंगा कि भाई मैंने एक बहुत पहले एक चीज़ बनाई थी, क्वार्ट्ज ग्राइंड स्टोन। तो इसके लिए यार मैंने वो विंड मिल बनाई है क्योंकि मैं इसको चला ही नहीं पाया था भाई। और यार देखो अधूरी अधूरी चीज़ें करना तो यार अच्छा ही नहीं लगता, तो इसको यहाँ रखेंगे। तो अब गाइज इसके अंदर हम शायद से चीज़ें बना सकते हैं, और इसमें शायद इसमें हमारा इनगट जो है वो क्रश होंगे। एक मिनट मैं चेक करता हूँ, मेरे पास आयरन पड़ा हुआ है, मैं आयरन को क्रश करके देखूँ या डायमंड को क्रश करके देखता हूँ। ठीक है चलो गाइस मैंने इसमें आयरन तो डाल दिया, बट ये हो नहीं रहा यार, ये किस तरीके से ग्राइंड होगा भाई। अब तो मैंने ग्राइंड भी ग्राइंडर भी डाल दिया, फिर भी क्यों नहीं हो रहा। सो गाइज इसके लिए जो है ये वाला क्वार्ट्ज ग्राइंडर नहीं लगता, मतलब ये अभी भी मैं भाई सक्सेस नहीं हुआ इस क्वार्ट्ज ग्राइंड स्टोन को लगाने में। बट इसके अंदर एक चीज़ लगती है भाई, यानी कि हमारा ये मिल स्टोन, तो ये मैं बना सकता हूँ, बस मुझे गियर बनाने होंगे और बहुत सारे बटन भी बनाने पड़ेंगे भाई। और अब बनाएंगे हम ये गियर और सीधा मिल स्टोन, ठीक है भाई बन गया। अब इसको लगाता हूँ और देखते हैं काम करता है कि नहीं करता। ये लगाया ऐसे, और इसके अंदर डालना है हमें कुछ इस तरीके से, फेंक के डालना होता है। अभी क्या बनेगी डस्ट, या शायद ये, अरे भाई ये कौन आया? अरे अरे भाई मेरे को लड़ने देना इसके साथ। इसके अलग नशे है माइकल के, रात को भी सोता नहीं है। तो यार यहाँ पे तो ये बन नहीं रहा है, तो मुझे लगता है ये शायद मुझे, भाई हट यार, यार सो के आता हूँ मैं पहले। और गाइस ये हमारी चमेली और रॉकेट सिंह। <laughs> रॉकेट सिंह से यार आजकल मैं काम नहीं करवा रहा हूँ, मतलब फूड वगैरह बनवा नहीं रहा हूँ। वैसे मुझे बनवाना चाहिए, वैसे ये बहुत गलत बात है यार, मुझे बनवा लेना चाहिए उससे फूड वूड। चलो देखते हैं, उसको भी लगाते हैं काम पे जल्दी। अभी देखता हूँ लगा करके। नहीं यार अब तो ये लगी नहीं रही, ये काम क्यों नहीं कर रही भाई? मैं शायद से कुछ तो गलती कर रहा हूँ भाई, जो ये काम नहीं कर रही है। तो यार ये तो ठीक से काम नहीं कर रही है यार, इसको स्पीड में के लिए पता नहीं क्या करना पड़ेगा। चलो इस पे वर्क करेंगे फिलहाल। तो गाइज आज हम एक नई चीज़ पे वर्क करने वाले हैं और वो बहुत ही तगड़ी है भाई, बहुत तगड़ी से मेरा मतलब है <laughs> एक कदम आगे। सो गाइस आज हम काम करने वाले हैं मोहोस्क्वाई। तो गाइस ये एक मोड है भाई मोहोस्क्वाई, और ये बहुत ही मतलब बहुत ही अजीब है ये वाला मोड पैक, अजीब से भी एक कदम ऊपर, क्योंकि गाइस इसमें टोटली टोटली मैजिक है। और यार ये बैनर सच में बहुत ओपी लग रहा है यार, ये ब्लैक बैनर एक नंबर का लग रहा है भाई। देखो देखो अब इनकी फाइट देखो, देखते कौन जीतेगा। आर्मर भाई उसका हेलमेट उड़ा दिया था हमारे ग्रोव का, लेकिन यार अच्छा है यार वो बंदा ग्रोव रक्षा कर रहा है भाई हमारी जगह की, जो चीज़ हमने उसको गार्ड करने के लिए दी है ना वहाँ पे गार्ड कर रहा है, आने नहीं देता किसी को। और ये वाला गाइस मैंने पूरा अपग्रेड कर दिया ये वाला टावर, और बस ये शायद एक लेवल में और अपग्रेड होगा क्योंकि ये चार तक अपग्रेड हो गया। और गाइस यहाँ पे भाई मैंने पानी भर दिया है कि और थोड़ी मछलियाँ वगैरह डाल दी है। और अब यहाँ पे हम एक ब्रिज बना सकते हैं। तो ब्रिज के लिए इसमें मेरे पास कुछ था वैसे। तो गाइस इसमें अलग अलग तरीके के ब्रिज बनते हैं भाई, और मेरे को जो सबसे सही लग रहा है ना वो लग रहा है मुझे स्टोन ब्रिज। तो यार ये स्टोन ब्रिज बना के देखते हैं ना कैसा बनेगा। तो इसके लिए अपने को सबसे पहले वॉल बनानी पड़ेगी। पहले तो मैं ब्रिक्स ही बना लेता हूँ, मेरे पास ब्रिक्स की बहुत ज़्यादा कमी है। चलो भाई सोलह ले लिए मैंने, I think सोलह से काम हो जाना चाहिए, देखते हैं अगर नहीं हुआ तो फिर थोड़े से और लेंगे। तो भाई यहाँ से हमारा ब्रिज शुरू होगा बनना।
तो गाइस ब्रिज हमारा तैयार है भाई। इस ब्रिज को यार मैं थोड़ा सा और मतलब बढ़िया बनाऊंगा। अभी तो खैर ज़्यादा खास नहीं लग रहा है क्योंकि नॉर्मल सा ही लग रहा है ब्रिज यार, इतना खास नहीं लग रहा है। बट इसको मैं अच्छा बनाऊंगा भाई, इसमें थोड़ा डेकोरेटिव पीस कराऊँ करूंगा ना इसको थोड़ा, मतलब इसमें डिज़ाइन वगैरह डालूंगा तो ये थोड़ा अच्छा लगेगा। जैसे अगर मैं एक यहाँ पे और एक यहाँ डाल दूँ तो ये कुछ लग रहा है अच्छा। आ, हाँ ऐसा लग रहा है जैसे खड़े होने का हो ना, ऐसा लग रहा है। तो अभी ये थोड़ा थोड़ा ब्रिज की शेप में लग रहा है। अगर मैं एक एक और लगा दूँ यहाँ पे, नहीं यार। और ये वाली टॉर्च यहाँ पे बढ़िया लगेंगी भाई, नेदर वाली टॉर्च। और ये इस पे लग नहीं रही है, व्हाट, वो ये ग्लिच होके लग रही है, what the heck. <laughs> ये क्या था भाई, ये ग्लिच होके लग रही है। बाकी ये रोशनी तो देंगी भाई ये टॉर्चें, तो मतलब रात में दिखेंगी ये। तो ये ग्लिच करके लगाई है मैंने ये टॉर्चें, देखते हैं भाई रात को ये रोशनी देंगी क्या नहीं देंगी। और बाकी कुछ ज़्यादा अच्छी नहीं लग रही वैसे टॉर्च लगी हुई, लेकिन यार चलो मैं देखता हूँ अगर रात को इन्होंने रोशनी दी तो ज़्यादा बढ़िया लगेंगी। और यार इसको थोड़ा बढ़िया करेंगे अपन इस ब्रिज को, इसको बाद में करेंगे यार। लेकिन जो आ, आज अपने को जो काम करना है ना, मैजिक पे काम करना है आज अपने को, तो मैजिक पे काम करते हैं सबसे पहले तो भाई। सो गाइस मैजिक पे काम करने के लिए भाई हमें सबसे पहले एक बनाना पड़ेगा डैगर। देखो मैं ना जो महोस्काई जो मोड है उसको मैं ऑलरेडी ट्राई कर चुका हूँ, बस मुझे आप लोगों को थोड़ा दिखाना है कि ये किस तरीके से काम करता है और किस तरीके से भाई इसमें चीज़ें बनती है। तो सबसे पहले जिस चीज़ की भाई हमें ज़रूरत पड़ेगी, तो मैं पहले आपको दिखाता हूँ मोहोस मोहोस्काई जो मोड है उसमें क्या क्या होता है। महोस्काई, एक तो यार इसका नाम मेरे को लेना प्रोनाउन करना नहीं आता यार, ये क्या नाम है, मोहुस्काई, मोहोस्काई, मोहोस्काई, पता नहीं क्या बोले यार इसको। <laughs> चलो सबसे पहले तो गाइस ये बुक बनानी पड़ेगी भाई हमें। और मैं आउट ऑफ लेदर हूँ भाई, वाह मेरे पास लेदर ही नहीं है। ये रहा मेरा बेसिन, इसको मैं रसोई में ही लगा देता हूँ, इसका काम इधर ही है वैसे भी। चलो भाई थोड़ा सा लेदर बना लेते हैं, वैसे मुझे तो अभी एक ही चाहिए तो फिलहाल एक से ही काम कर लेते हैं हम, बाकी बाद में बनाऊंगा यार। चलो गाइस हमें किस किस चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी। सबसे पहले तो एक बुक की ज़रूरत पड़ेगी, और इसी से ही भाई हमारी सारी चीज़ें बनेंगी और इसी से ही हमारी सारी चीज़ें होंगी जो हमें बनानी है, ठीक है। ये रहा एक चाहिए भाई हमें डैगर, और ये डैगर क्यों चाहिए ये भी मैं आप लोगों को बताऊंगा भाई। दो चीज़ हम बना चुके हैं, और अब अगली चीज़ जो हमें चाहिए वो चाहिए भाई ये ट्यून्ड डायमंड, और ये मैं एक तो ऑलरेडी बना चुका हूँ, बाकी मैं एक्स्ट्रा भी बना सकता हूँ, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है भाई। ये इस तरीके से बन जाता है डायमंड से। तो ये मेरे पास दो हो चुके हैं, ठीक है। और इसका क्या काम होता है वो भी मैं बताता हूँ। इसके अंदर भाई माना भरा जाता है, और माना कौन सा गाइस, माना पूल वाला माना नहीं कह रहा मैं, तो हर एक प्लेयर का माना होता है। जैसे कि मैं आप लोगों को दिखाऊंगा भाई, देखो जैसे कि मेरे यहाँ पर बहुत सारे प्लेयर देखो ये रहे, तो मैं इनकी एबिलिटीज़ अगर आप लोगों को दिखाऊं, ये तो सोता ही रहता है साला नमूना। देखो मेरे को देख के उठ गया, लेकिन शर्म करेगा नहीं भाई, फिर भी सोएगा ये, सही है। देखो गाइस हर एक प्लेयर के अंदर एबिलिटीज़ होती हैं, एथलीट्स Dexterity, strength, agility, stamina, mana. ये देख रहे हो आप माना, इसका माना जो है सिक्स है। तो मेरा भी माना I think six होगा या फिर ज़्यादा होगा, जैसे कि आप मेरे लेफ्ट साइड में देख रहे हो। जब आप ये मोड खेलोगे, मतलब इसको क्राफ्ट करोगे चीज़ों को, तो वो माना ऑलरेडी साइड में बना हुआ आएगा। तो ये माना क्या होता है, इससे हमें इसको चार्ज करना होता है। देखो इसको, ये देखो ये दस हज़ार की इसकी कैपेसिटी होती है, और जैसी हमारे इन्वेंट्री में जो लेफ्ट साइड में वो माना आता रहेगा तो हम वो माना इसके अंदर भरते रहेंगे। जैसे हम इसको क्लिक करेंगे ना तो वो जीरो हो जाएगा। देखो अभी थोड़ी देर में उसको भरने दो, फिर उसके बाद मैं करके दिखाता हूँ, तो बहुत जल्दी जीरो हो जाएगा, देखना। और ये मैंने करा, अबे यार अभी तो एक मिनट थोड़ा बाहर आके दिखाता हूँ। देखो अभी छः हो गया, तो मैं जैसे क्लिक करूँगा तो वो जीरो हो जाएगा। हो गया ना जीरो, और इसके अंदर भर गया। तो इस तरीके से भाई इसको भरना पड़ता है पूरा, इसकी कैपेसिटी पूरी भरते हैं। फिर उसके बाद मैं आप लोगों को बताता हूँ क्या काम होता है इसका, ठीक है। और ये डैगर मैंने क्यों बनाया, डैगर का भी एक काम होता है गाइस, इससे भाई हम अपना अपने को ब्लीडिंग करते हैं। जैसे कि देखो, ये देखो मैं अपने को ब्लीडिंग कर सकता हूँ, देख रहे हो ब्लीडिंग मतलब ये थोड़ा सा खून निकालना होता है अपना। और भाई आप जो है कंट्रोल में जाके भाई एक की सेटअप कर सकते हो ड्रॉ का। तो मैंने ये ड्रॉ किया, ड्रॉ माहोजीन, तो ये इसका जो आपको बटन मिलेगा ना वो भी इसी नाम से मिलेगा, ड्रॉ माहोजीन। तो आप उसको किसी भी बटन पे सेट कर लेना, ठीक है। तो भाई मैंने यहाँ पे ड्रॉ माहोजीन जो है ये ड्रॉ कर लिया है, और ये हमारे खून से बना है, अगर आप लोगों को पता हो तो, क्योंकि डैगर का यही काम है भाई। अब देखो बुक्स तो बहुत बड़ी है भाई, अगर मैं बुक्स में से आपको समझाने बैठूंगा आपको कुछ समझ में नहीं आएगा। देखो सबसे पहले तो यही था माहोतोगी, इसके बारे में लिखा हुआ है इस मोड के बारे में। अब जो दूसरी चीज़ आती है भाई, ये आती है हमारा माना, जो कि अभी मैं आपको बताने लग रहा हूँ, ठीक है, माना। तो भाई अब मैं आपको माना जनरेट करना बता रहा हूँ। अभी तो देखो आप माना देख रहे हो बड़ा स्लो स्लो बन रहा है, तो यार ये दस हज़ार भरना ना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो इसको जल्दी भरने के लिए गाइज पहले तो हम ये एक चीज़ ड्रॉ करेंगे, ठीक है, अपने खून से। फिर उसके बाद हम घर में जाएंगे, मतलब आप घर में जाओ चाहे कहीं पर भी जाओ, तो आपको एक मोर्टल और पेस्टल बनाना पड़ेगा। ये रहा मोर्टल जो कि कुछ इस तरीके से बनेगा, और ये है इसका पेस्टल जो कि कुछ इस तरीके से बनेगा। और अब इन दोनों को मिलाना होगा हमें, तो इन दोनों को मिलाएंगे तो मोर्टल एंड पेस्टल बन जाएगा। अब आपको चाहिए डायमंड, तो आपको थोड़े से डायमंड चाहिए, आप सोलह भी ले सकते हो, और मुझे थोड़े एमरल्ड भी चाहिए, तो मैं सोलह ही एमरल्ड लूँगा, ठीक है। तो सबसे पहले तो भाई हम डायमंड की डस्ट बना लेते हैं, तो मैं बीस बना लेता हूँ। और अब एमरल्ड की डस्ट बनाएंगे, तो ये भी मैं बीस ही बना लूँगा आप लोगों को दिखाने के लिए, ठीक है। बाकी की रख देता हूँ, ठीक है भाई। तो अभी मेरे पास दो तरह की डस्ट आ चुकी है, तो अभी हम चाहे तो बहुत तरह की डस्ट बना सकते हैं, क्योंकि इसमें बहुत सारा वर्क होता है। और मेरे को भूख भी लग गई भाई, खाने के लिए कुछ है नहीं, फ्रिज में देखते कुछ रखा होगा तो यार अपना कल परसों का। आ, फ्रिज में तो वैसे रखा हुआ है, बट हम कुछ बना भी सकते हैं यहाँ पे। तो मैं ऐसा करता हूँ यार, ये वाला फूड नहीं बनाऊँगा यार मैं, क्योंकि वो जो आ, मैं ऐसा करता हूँ थोड़ा सा कॉर्न मील ले लेता हूँ थोड़ा सा, है ना। आ, मैं सात आठ बना लेता हूँ, ठीक है भाई। खाते हैं इसको थोड़ा कॉर्न मील को। और यार मैंने डिस्क निकाल के फेंक दी फालतू में। <laughs> अरे यार लगानी पड़ेगी वो डिस्क, चलो भाई लगा देता हूँ। फोर के वाली डिस्क निकाल ली थी मैंने। चलो गाइस मैं सो के भी उठ गया हूँ। तो अभी गाइस मैं बताने वाला था कि भाई हमने जो ड्रॉ किया है अपने यहाँ पे, तो इसके अंदर हम क्या क्या डाल सकते हैं। अब इसमें हमें दो तो एमरल्ड की डालनी पड़ेगी डस्ट और एक डायमंड की डालनी पड़ेगी। तो इससे क्या होगा, ये जो हमारा आप देख रहे हो मोहोई जो हमारे लेफ्ट साइड में आ रहा है वो थोड़ी स्पीड में बढ़ेगा। ये देख रहे हो आप, थोड़ा स्पीड में बढ़ेगा। पहले कितनी धीरे धीरे बढ़ रहा था, तो अभी वो थोड़ा फास्ट होगा। तो यार देखो जो चीज़ मैं ड्रॉ कर रहा हूँ ना उसको मेनली इस तरीके से ड्रॉ किया जाता है। देखो जैसे कि अगर मैं यहाँ पे नीचे जाऊँ तो इसको हम एक चेस्ट पे ड्रॉ कर सकते हैं। मुझे डैगर चाहिए होगा, पहले थोड़ा ब्लीडिंग करना पड़ेगा। हो हो गया गाइस ड्रॉ। तो इस तरीके से आपको ड्रॉ करना है और चेस्ट के अंदर आप कुछ भी डाल सकते हो, पिकैक्स, आयरन की पिकैक्स, लोहे की पिकैक्स, लकड़ी की पिकैक्स, कुछ भी डाल सकते हो। मैं तो आपको बोलूँगा कि जिस चीज़ की ड्यूरेबिलिटी ज़्यादा हो ना आप वो चीज़ डालना, क्योंकि अभी गाइज हमारा जो मोहू है वो जो आप लेफ्ट साइड में देख रहे हो उसकी और भी ज़्यादा स्पीड बढ़ने वाली है। बट कैसे, सेम वही प्रोसीजर, हमें एक डालनी पड़ेगी डायमंड की डस्ट और दो डालनी पड़ेगी एमरल्ड की डस्ट। अब गाइज ये जो चीज़ हमने, ये जो रिचुअल हमने किया है ना, मतलब ये जो टोकटा टूना हमने किया है, इससे क्या होगा गाइज, हमारा जो मोहू है उसकी स्पीड बहुत ज़्यादा हो जाएगी। अब मैं आपको दिखाता हूँ, देख रहे हो आप वो कितनी जल्दी भर गया ऊपर, एक सौ सोलह कितनी जल्दी हो गया। और मैं इसके अंदर वो भर सकता हूँ इस तरीके से, देख रहे हो आप कितना जल्दी हो रहा है। पहले दो दो हो रहा था, अब कितना फास्ट हो रहा है, देख रहे हो दस, अब दस दस हो रहा है, बीस बीस, कितना जल्दी कितना फास्ट हो रहा है ना मोहू। तो इस तरीके से भाई हम इनको भर सकते हैं, ठीक है, अपना माना भर सकते हैं इन रिंग्स में। और देखो एक चीज़ और है, आपने जो इस चेस्ट में रखा था ना उनकी ड्यूरेबिलिटी कम होती रहेगी, देख रहे हो इस तरीके से। और आप चाहो तो एक से ज़्यादा चेस्ट भी लगा सकते हो। एक पाउडर डायमंड का, दो एमरल्ड के। और इसके अंदर भी हम थोड़ा सा सामान डाल देते हैं, मतलब यहाँ से मैं एक दो चीज़ें निकाल के इसमें डाल देता हूँ। और अब जो भाई मेरा मोहू जी है वो और भी ज़्यादा फास्ट बढ़ेगा, अभी आप देखना। और ये रिंग मैं जो है बहुत जल्दी भर पाऊंगा, देख रहे हो। ये देखो गाइस, पहले दस दस बढ़ रहा था ना, अब देखो कितना जल्दी बढ़ रहा है। अब सोलह सोलह बीस बीस पे आ रहा है इतनी जल्दी फास्ट, देख रहे हो। और जो नीचे चीज़ें हैं ना उनकी ड्यूरेबिलिटी कम होती रहेगी। तो इस तरीके से भाई आप लोग जो है इसको भर सकते हो। बस ये कि आपको बैठ के थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी इस चीज़ पे। और ये जो रिंग्स हैं जिनको बोलते हैं ट्यून डायमंड, ये आपको भरने पड़ेंगे।
तो मैं एक भर लेता हूँ, फिर आपको मैजिक दिखाता हूँ बहुत बढ़िया वाला। ओके गाइस, तो भाई शाम भी हो गई है और एक ट्यून डायमंड मैंने फुल कर दिया है। और उसके अलावा गाइस दूसरे वाला भी भाई मैं भरने ही लग रहा हूँ। और उसके अलावा यार मैंने एक चीज़ और नोटिस की है, ये जो महू है ना मेरा लेफ्ट साइड में आ रहा है जिसका बार, वहाँ पे भी मेरा महू का जो बार है ना वो बढ़ता जा रहा है, मतलब उसकी कैपेसिटी भी बढ़ती जा रही है। जैसे जैसे मैं इसको अपग्रेड करता जा रहा हूँ वैसे वैसे उसकी कैपेसिटी भी बढ़ती जा रही है। अभी वन सिक्सटी नाइन है तो अभी वो देखो अभी वो वन सेवेंटी हो गई। तो यार ये चीज़ भी बहुत सही है। और अगर मैं नीचे जाके उन चीज़ों का हाल देखूँ तो I think वहाँ पे काफ़ी ड्यूरेबिलिटी जो कम हो चुकी होगी। ये देखो भाई, ये मतलब एक पिकेक्स ख़त्म हो गई, अब एक्स की बारी है। और यहाँ पे भी भाई बहुत सारी चीज़ें ख़त्म हो गई हैं। तो इस तरीके से गाइज आप चीज़ों की ड्यूरेबिलिटी को यूज़ करके आप बहुत सारा मोहोई जो है जमा कर सकते हो और इन ट्यून डायमंड्स को बहुत जल्दी जल्दी भर सकते हो, क्योंकि अब इन्हीं से ही हमारा काम होने वाला है आगे का। पहले तो सो जाते हैं भाई। Good night boys, so good morning everybody, कैसे हो आप सभी लोग?
Good morning.
अरे यार चलो बढ़िया है। चलो गाइस अभी जो है भाई हम अपनी आगे की चीज़ करने वाले हैं। और यहाँ पे देख रहे हो दो दो डॉक्टर आ गए हैं, एक डॉक्टर ये रहा, एक डॉक्टर वो रहा, प्लेग डॉक्टर। और ये चूहे लेके आते हैं अपने साथ ट्रेडिंग करने के लिए, ये बहुत ही ज़्यादा ऑकवर्ड है। और यार देखो आसमान की ऊंचाइयों में हमारे गन्ने जाते हुए देख रहे हो आप, मतलब बादलों से भी ऊपर जा रहे हैं भाई। ये देखो वो रहा भाई, क्या ही बताएं, बहुत ज़्यादा ऊपर जा रहे हैं, वो बादलों से भी ऊपर चले गए हैं।
और ये मैं आसमान की ऊंचाइयों में।
चलो बढ़िया है। तो गाइस अभी हम जो है ये दो चीज़ें आपको सिखा चुके हैं कि भाई इसको किस तरीके से यूज़ करना है इस मोड को, और माना किस तरीके से बनाना है, क्योंकि यही चीज़ इसमें दो चीज़ इंपॉर्टेंट है। अब आती हैं अब आगे की चीज़ें। अब गाइस जैसे कि भाई आप लोगों को पता है कि हमारी जो तलवार है, और आप लोगों ने अगर हमारा लास्ट एपिसोड देखा हो तो उसमें भाई आप लोगों को पता है कि हम ड्रैगन को मारने गए थे और हमें ड्रैगन को मारने में बीस से पच्चीस मिनट लग गए थे। तो इसका मतलब ये जो ओपी स्वॉर्ड हमारे पास इतनी तगड़ी इंचेंटमेंट के साथ, उसके बावजूद हमें ड्रैगन को मारने में बीस से पच्चीस मिनट लगे, वो भी ड्रैगन स्टक हो गया था इसलिए। तो भाई ऐसी कौन सी तलवार है इसके अंदर जो कि हम ड्रैगन को वन हिट टू हिट में मार सकते हैं? तो भाई ऐसी स्वॉर्ड भी है इस मोड पैक में, बट वो जो स्वॉर्ड है वो बहुत ही ज़्यादा टफ है बनानी, और उसी पे ही अब हम काम करने वाले हैं, और यही हमारी शुरुआत है उस स्वॉर्ड को बनाने की। तो भाई ये हमारा बेसिक था जो हमने किया है आज। ये वो तलवार है गाइस मोर्गन, ये आप देख रहे हो मोर्गन इस स्वॉर्ड का नाम है। अभी तो आपको इसका चार का अटैक डैमेज दिख रहा होगा, बट इसका अटैक डैमेज एक हजार से दो हजार से तीन हजार से चार हजार से दस हजार तक भी जाता है इसका अटैक डैमेज, दस हजार।
समझ रहे हो आप लोग? मतलब अगर दस हज़ार हेल्थ का हमें कोई ड्रैगन मिलता है, वैसे तो हमें last time thirty one thousand health का ड्रैगन मिला था आइस वाला, लेकिन उससे कम के भी मिलते हैं। तो हम उसको one shot, three shot, four shot में मार सकते हैं इस स्वॉर्ड से, जो कि बहुत ही ज़्यादा ओपी हो जाएगा। बट गाइस ये मैजिक इतना आसान नहीं है और ये तलवार बनानी इतनी आसान नहीं है। तो इसकी शुरुआत होती है भाई हमारी इस तलवार से, कैलिबर्न। तो ये तलवार है जो हमें सबसे पहले बनानी है कैलिबर्न की। तो इस कैलिबर्न को बनाने के लिए भाई हमें एक चीज़ बनानी होगी जो कि मैं अभी आप लोगों को दिखाने वाला हूँ। तो गाइस ये रही वो तलवार कैलिबर्न, और इसको बनाने के लिए इसमें दिखाया होगा रेसिपी के इसको किस तरीके से बनाना है। वैसे गाइस दिखाया तो कुछ भी नहीं है भाई इसमें, इसमें सिर्फ लिखा हुआ है। होली क्रैप, थोड़े यार पोस्टर वोस्टर होते तो ज़्यादा अच्छा लगता है। गाइस देखो इसका अटैक डैमेज आप देखोगे तो आप चार का अटैक डैमेज आपको इसका दिखाई देगा, बट इसके अंदर गाइस बहुत ज़्यादा पावर है। बट इसको बनाना गाइस थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है। अगर मैं आप लोगों को दिखाऊं तो पहले तो यार मैं एक स्वॉर्ड बनाता हूँ पावरफुल सी, जैसे कि मैं एक डायमंड की स्वॉर्ड बना लेता हूँ और उसको नेदर राइट में कन्वर्ट कर लेता हूँ। तो मेरे पास नेदर राइट है क्या? आ, ठीक है भाई, इसको नेदर राइट में कन्वर्ट कर लेता हूँ इस स्वॉर्ड को, क्योंकि नेदर राइट की स्वॉर्ड यार थोड़ी पावरफुल होती हैं। और मेरे पास लेवल्स हैं तो मैं इसको इंचेंट भी कर लेता हूँ, कोई ज़्यादा टफ नहीं है इंचेंट करना, बस यहाँ आना है, इसको इसके अंदर डालो और भाई ओके यार अगर अस्सी लेवल का इंचेंटमेंट मिल जाता तो मज़ा आ जाता यार। चलो कोई नहीं, जो आ रहा है ले लो भाई। मैग्नेट आ गया, बी हाइड आ गया, रेंज आ गया, लाइफ लीच आ गया। चलो ठीक है गाइस, अब हमें एक बेसिक स्वॉर्ड मिल चुकी है। अब गाइस हम एक जाएंगे सड़ेली सी जगह पे। अब देखो इसको सड़ेली सी तो नहीं बोलेंगे भाई, मतलब किसी भी जगह पे जाएंगे हम एक दूर सी अपने घर के पास से, क्योंकि हम यहाँ पे थोड़ी सी तबाही मचाने वाले हैं भाई। और तबाही मचाने में हम क्या करेंगे देखो, सबसे पहले तो हम एक सर्कल ड्रॉ करेंगे यहाँ पे अपने खून से। अभी इसके अंदर गाइस हमें ये पाउडर डालने हैं। पहले हम क्या डाल रहे थे, दो एमरल्ड और एक डायमंड डाल रहे थे। अब हम एक एमरल्ड और दो डायमंड डालेंगे। और देखो यहाँ पे कुछ ड्रॉ होना स्टार्ट होएगा और यहाँ पे मेरा माना कम होना शुरू हो जाएगा। देख रहे हो आप, ये जो माना ये कम होना शुरू हो गया है। बस मेरे को इसको भरते रहना होगा, बस ये माना भरा हुआ होना चाहिए इसके अंदर। अगर माना ज़्यादा नहीं भरा हुआ होगा तो ये जो इतना बड़ा तालाब बना है वो बड़ा नहीं बनेगा, छोटा सा बन जाएगा। मतलब ये होना चाहिए आपके पास बहुत सारा, ठीक है, भरा होना चाहिए। तो ये भी हम भरते रहेंगे भाई। चलो ठीक है, मेरे पास एक तो भरा ही हुआ है, क्योंकि ये एक बार में पाँच सौ यूज़ करता है और I think इसने I think पाँच बार ही यूज़ किया, तो पाँच बारी में ये इतना बड़ा हुआ है भाई, देख रहे हो। तो मतलब पाँच बारी कितना हुआ, ढाई हज़ार माना यूज़ किया I think इसने मेरा। ठीक है भाई, अब गाइस ये क्या है, मैंने ये तल, ये तालाब क्यों बनाया है? देखो यार इसमें एक चीज़ बहुत बढ़िया लगती है कि देख रहे हो इसके पास आते के साथ ना ये एक अजीब से तरीके का वाटर है भाई, इसके पास आते के साथ ना ये फोगी हो जाता है ये जगह, जो कि मतलब इसको बहुत ही ज़्यादा अजीब बना देती है इस चीज़ को। चलो ठीक है गाइस, ये तालाब हमारा बन चुका है। अब इस तालाब के अंदर हम अपना ये स्वॉर्ड डालते हैं, नेदरराइट स्वॉर्ड, और ये हमें कुछ इस तरीके से डालना होगा। पहले हम बाहर जाते हैं और अब हम आते हैं, इसको हमें गाइस ड्रॉप करना है, ऐसे ड्रॉप वाले की से, इन्वेंट्री खोल कर ड्रॉप नहीं करना, ऐसे ही ड्रॉप करना है। और ये हमने ड्रॉप किया तो हमें हमारा एडवांसमेंट एक कंप्लीट हुआ है और अब हमें उस स्वॉर्ड को ढूंढना पड़ेगा जो कि कन्वर्ट हो चुकी है अभी हमारी अलग वाली स्वॉर्ड में। आ, पहले देखते हैं उसको कहाँ गई वो यार। ओ ये रही, देखो गाइस ये रही, ये रही गाइस। तो गाइस हमारे पास आ गई है कैलिबर्न स्वॉर्ड, जिसका अटैक डैमेज आठ का है भाई। नाइस, एकदम बहुत ही बढ़िया। बट गाइस इसका ड्यूरेबिलिटी बहुत ही कम है। अगर यार मैंने नेदर स्वॉर्ड की आठ डैमेज वाली डाली, अगर मैं ये डालता सेवेंटी नाइन वाली तो क्या मुझे मिलती? आ, वैसे यार मैं इस स्वॉर्ड के साथ अभी रिस्क नहीं लेना चाहता भाई। तो गाइस हमारे पास एक स्वॉर्ड आ चुकी है जिसका नाम है कैलिबर्न। तो गाइस इस स्वॉर्ड को हम और भी ज़्यादा अपग्रेड कर सकते हैं और इसका अटैक डैमेज जो है गाइस हम ले जा सकते हैं भाई दस हज़ार से भी ऊपर। बट गाइस इस स्वॉर्ड को हमें कन्वर्ट करना होगा मोर्गन में, क्योंकि हमें मोर्गन ही चाहिए गाइस। बट मोर्गन में कन्वर्ट करने के लिए हमें एक एपिसोड और रुकना पड़ेगा, क्योंकि आज का एपिसोड हमारा ऑलरेडी काफ़ी लंबा हो चुका है। और गाइस जब तक भाई मैं थोड़े से ये भरता हूँ, क्योंकि हमें ये भरना बहुत ज़रूरी है भाई। और आप देख रहे हो ये हमारा खाली हो गया है इसको यूज़ करने पे। तो यार ये क्या सीन हुआ भाई, एक सेकेंड, अगर मैं ये तलवार यूज़ करता हूँ तो शायद ये एक बार यूज़ करने पे पाँच सौ लेता है ना। Let me check, अगर मैं इसको मारता हूँ, ये जो डॉक्टर है, एक मिनट, डॉक्टर को अगर मैं मारूँ इस तरीके से तो यह क्या यूज़ करेगा? नहीं यार यूज़ तो नहीं किया इसने, बट कुछ तो है जो अभी यूज़ हुआ भाई, क्योंकि मैंने देखा भाई मेरा इसका ये यूज़ हो गया। अच्छा वो मैंने तलवार बनाई I think तब यूज़ हुआ। ओके, मुझे लगा भाई मेरा इतना सारा मतलब पाँच हज़ार के समथिंग चला गया यार, शायद वो तलवार बनी ना इसलिए यूज़ हुआ मेरा वो। ठीक है भाई। और गाइज इस तलवार के अंदर पावर होती है बहुत अलग अलग, पता नहीं। अरे what the heck, what यार आप लोगों ने गाइज एक चीज़ देखी, मैंने कितनी दूर मारा भाई उसको। एक मिनट जरा रुको भाई। अरे भाई इसका रेंज, ओबे इसका रेंज कितना ज़्यादा है भाई, देख रहे हो गाइस कितना ज़्यादा रेंज है इसका, मैं कितनी दूर से मार पा रहा हूँ भाई। होली मोली गाइस, इसका रेंज सच में बहुत ज़्यादा है गाइस।
ओके तो यार देखो मेरे को इस पे बहुत सारी रिसर्च करनी पड़ेगी। और गाइस मैं आप लोगों को अगर एक बात बताऊं तो देखो सच बात तो ये है गाइस, मुझे पता है भाई मॉर्गन किस तरीके से बनती है, ठीक है, मुझे मॉर्गन स्वॉर्ड बनानी आती है, बट गाइस अभी नहीं बनाएंगे क्योंकि अपने को अभी थोड़ा सा भाई काम करना है एक चीज़ पे और, और उसके अलावा उसके बाद हम मॉर्गन बनाएंगे, क्योंकि गाइस एकदम से मॉर्गन बनाना यार इस तलवार की बेइज्जती है मैं सच बताऊं तो, क्योंकि ये तलवार गाइस सच में बहुत ज़्यादा पावरफुल है गाइस। होली क्रैप, इतना सारा तीर लग गया यार मुझे तो। <laughs> Oh my god. So guys यार अगर आप लोगों को भाई ये तलवार अच्छी लगी हो तो, और मैजिक तो यार बहुत सारे हैं, जब मैं उन मैजिक्स को दिखाऊंगा आप लोगों को तो आप सच में हैरान हो जाओगे। और सच में गाइस बहुत सारी चीज़ें हैं उसमें, मैं आप लोगों को दिखाऊंगा भाई मोह स्काई इस मोड पैक में। बट बेसिक चीज़ यही थी गाइस जो मैंने आप लोगों को बताया, बेसिक चीज़ यही है, इसके बाद सब एडवांस चीज़ें आती हैं, और वो एडवांस चीज़ें देखने के लिए गाइस मिलते हैं हम आप लोगों से नेक्स्ट एपिसोड में। तब तक के लिए guys bye, take care, see in the next episode and as always ciao ciao. मैंने चूहे को मार दिया, नहीं बच गया, ओके।